Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे EXPECTORANT DRUGS के बारे में। तो ये ऐसे मेडिकेशन है कि जिसको हम यूज़ करते हैं कफ को हमारी बॉडी में से रिलीज़ करवाने के लिए, तो उनको कफ EXPECTORANT भी कहा जाता है। और दूसरे वर्ड में हम देखें तो वो मेडिकेशंस को MUCOLYTICS या फिर BRONCHIAL SECRETION ENHANCER medicines भी कहा जाता है। और यूजुअली ये मेडिकेशंस ऐसी है कि जो आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के ऊपर असर करती है, कि जिसको हम कहते हैं कि drug acting on respiratory system. तो यहाँ पे जो हम टाइटल स्लाइड के अंदर जो देख रहे हैं कि जो मार्केटेड प्रिपरेशंस आप यहाँ पे देख रहे हैं, जैसे कि ब्रोमहेक्सिन के टैबलेट्स अवेलेबल है 8 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ के अंदर, एम्ब्रोक्सोल है, उसके अलावा एम्ब्रोक्सोल के साथ कॉम्बिनेशन में टर्ब्यूटालिन है, गुएफेंसिन है, और यहाँ पे एम्ब्रोक्सोल के साथ ल्यूवोसाल्ब्यूटामोल एंड गुएफेंसिन का जो सिरप है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल होता है। तो ये सब medications as a cough syrup के तौर पे काम करती है और उनका मेन टारगेट यही होता है कि कफ को आपकी बॉडी में से बाहर निकालना, कि जिससे जो कफ जमा हो जाता है आपके चेस्ट के अंदर, लंग्स के अंदर, तो उसको बॉडी में से बाहर निकालने का काम करती है ये मेडिकेशंस की, जिसको हम कहते हैं EXPECTORANT। तो सीखते हैं डिटेल में ये EXPECTORANT मेडिकेशंस के बारे में ये वीडियो लेक्चर के अंदर। EXPERT LECTURE BY AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for being in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and the video lecture on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड कर सकते हैं PHARMAROCKS का एंड्रॉयड एप्लीकेशन की जो गूगल प्ले स्टोर पे है, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी आपको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए EXPECTORANTS क्या है। तो EXPECTORANTS are the medicine which promotes the secretion of a sputum by the air passages used to treat the cough. मतलब कि ये ऐसे मेडिकेशन है कि आपके बॉडी के अंदर रहा जो कफ है वो स्पुटम के तौर पे बाहर निकल जाता है, कि जब आप खांसी, आपको खांसी आती है तो उस वक्त जो कफ निकलता है तो वो कफ स्पुटम के फॉर्म में आपकी बॉडी में से जो है वो बाहर निकालने का काम करेगी ये मेडिकेशन। तो दूसरे वर्ड में हम कहें तो ये मेडिकेशंस ऐसे हैं कि जो आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर रहा जो कफ है उसको ओरल कैविटी के थ्रू ही बाहर निकालने के काम करती है। जैसे कि जो ये लंग्स देख सकते हैं आप रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर, फिर ये ब्रोंकाई का पोर्शन है, फिर उससे आगे ट्रैकिया का जो पोर्शन आता है कि जो हमारी विंड पाइप है, तो ये बनाता है लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक। और उससे ऊपर हम देखें तो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर इंक्लूड होता है ये नज़ल कैविटी, फेरिंग्स का पोर्शन है एंड लैरिंग्स, और साथों साथ आप ओरल कैविटी भी देख सकते हैं कि जो डाइजेस्टिव ट्रैक का सिस्टम है। बट मेनली यहाँ पे क्या होता है कि जब कोई पर्सन एक्सपेक्टोरेंट मेडिकेशंस लेता है तो उस वक्त कफिंग के अंदर ये जो स्पुटम वगैरह की जो समझो कि आपके लंग्स के अंदर वो जमा हुआ है, कि जब म्यूकस आपके ये लंग्स के पोर्शन में जमा हो जाता है या फिर ब्रोंकाइस के अंदर जमा हुआ है, विंड पाइप की जिसको हम ट्रैकिया कहते हैं वहाँ पे है, लैरिंग्स में है, तो वो हमारे नज़ल कैविटी के थ्रू या फिर ओरल कैविटी के थ्रू स्पुटम के फॉर्म में आपके बॉडी में से बाहर निकल जाता है, कि जिसको हम कहते हैं कफिंग। कि जब आपको खांसी आती है तो खांसी के दौरान जो स्पुटम होता है वो स्पुटम के थ्रू जो एक्सेसिव जमा हुआ कफ आपकी बॉडी में से बाहर निकलता है। तो ये होना ज़रूरी है because जब कफ एक्सेसिव जमा होता जाता है तो आगे जाके वो ये लंग्स को जो है वो डैमेज कर सकता है। तो जो म्यूकस जमा हो जाता है हमारे लंग्स के अंदर के, समझो कि किसी को सीओपीडी है, रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड कोई इन्फेक्शन हुआ है, सीवियर कफ एंड कोल्ड जैसी कंडीशन है, तो उस वक्त मेनली कंडीशन ये प्रोड्यूस होती है कि आपके लंग्स के अंदर ये म्यूकस जो है वो एक्सेसिव अमाउंट में जमा होता जाता है। तो ये म्यूकस को आपकी बॉडी में से बाहर निकलवाना ज़रूरी है कि जो कफिंग के दौरान आपके बॉडी में से बाहर निकल जाता है। तो यहाँ पे सेकंड पॉइंट समझिए कि लिखा है कि they are one type of mucoactive agent are a class of chemical agent which aid in upper clearance of mucus from the upper and lower airways including the lungs, bronchi and trachea. कि जो आपकी विंड पाइप है, आपकी जो ब्रोंकाई है और आपके जो लंग्स वगैरह है, उसमें रहा जो म्यूकस है वो आपकी बॉडी में से बाहर निकलने का काम करते हैं ये मेडिकेशन की, जिसको हम कहते हैं एक्सपेक्टोरेंट। तो कफ क्या है या फिर कफिंग, तो जो ये एक प्राइमरी कॉमन रिफ्लेक्स है हमारी बॉडी के अंदर कि जो हमारे थ्रॉट को करता है क्लियर। कि जब आपको खांसी आती है तो हमारे थ्रॉट के अंदर जो भी कुछ फंसा हुआ होगा वो कफिंग के दौरान हमारी बॉडी में से बाहर निकल जाता है विथ म्यूकस। दूसरी तरह से जब एक्सेसिव म्यूकस आपके लंग्स के अंदर जमा हो जाता है, लोअर या फिर अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर जमा हो जाता है, तो कफिंग का जो रिफ्लेक्स होता है उसके साथों साथ एक्सेसिव म्यूकस आपकी बॉडी में से जो है वो बाहर निकलता है after taking this expectorant medication. While everyone cough to clear their throat from time to time, a number of conditions can cause more frequent coughing, कि जिसको हम कहते हैं कि अलग-अलग रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड जब आपको इन्फेक्शंस होते हैं तो उसमें कफिंग की जो फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज होती है, कि आपको बार-बार खांसी आती है, चेस्ट के अंदर टाइटनेस हो जाता है, रनी नोज जैसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है। और आगे जाके जब आप चेस्ट एक्सरे वगैरह करवाते हैं, सीटी स्कैन करवाते हैं, तो पता चलता है कि वहाँ पे एक्सेस अमाउंट में कफ जमा हो चुका है। साथों साथ कई बार सीओपीडी वगैरह के अंदर, एम्फेसेमा, ब्रोंकाइटिस, न्यूमोनिया वगैरह के अंदर वहाँ पे एक्सेसिव म्यूकस के साथ साथ वहाँ पे आपको इन्फ्लेमेशन भी देखने को मिलता है। तो ये सिम्टम्स को क्लियर करना ज़रूरी है और उसमें सबसे पहले तो म्यूकस को आपकी बॉडी में से बाहर निकलना सबसे इम्पोर्टेंट है। तो उस वक्त ये EXPECTORANT मेडिकेशन ये कफिंग का काम करवाएगी और जो हम कहते हैं फ्लैम कहते हैं या फिर जो स्पुटम कहते हैं, ये स्पुटम के फॉर्म में आपके चेस्ट के अंदर जमा हुआ या फिर अपर या फिर लोअर किसी भी रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर जमा हुआ ये म्यूकस आपके शरीर में से बाहर निकलता है। तो a productive wet और chesty cough is a when you have a cough that produce mucus और phlegm. You may feel congested and have a ratty और रेटली और टाइट चेस्ट। कि जब आपके चेस्ट के अंदर ये कफ एक्सेसिव जमा हो जाते हैं तो उस वक्त आपको ऐसा फील होता है कि आपके चेस्ट के अंदर काफ़ी टाइटनेस है, भारीपन आपको लगता है। और जब ये कफ अच्छे से आपकी बॉडी में से बाहर निकल जाता है तो पेशेंट जो है वो काफ़ी रिलीफ फील करता है। और आगे जाके रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन के जो सिम्टम्स कई बार सीवियर होते हैं वो भी धीरे-धीरे कम होते हैं। तो symptoms are often worse when waking up from the sleep and when the talking. The wet cough may be a last symptom left after a common cold infection. कि जो वेट कफ प्रोड्यूस होता है कि जिसको हम कहते हैं कि आपको जब खांसी होती है तो उस वक्त ये फ्लेम और जो स्पुटम है वो आपकी बॉडी में से बाहर निकलता है। तो ये एक रिफ्लेक्स होता है कि जिसके थ्रू हमारा थ्रॉट तो क्लियर होता है, बट जब डिसीज़ कंडीशन होती है और वो भी specially respiratory tract related disease होती है, तो उस वक्त ये कफ की मात्रा भी बढ़ती जाती है, साथों साथ उसके अंदर जो म्यूकस है उसका भी सिक्रेशन इंक्रीज हो जाता है और पेशेंट के जो रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर ये म्यूकस वगैरह जो है वो एक्सेसिव अमाउंट में बढ़ते जाते हैं। तो जब आप ये एक्सपेक्टोरेंट मेडिकेशंस किसी को देते हैं तो ये मेडिकेशंस क्या करती है, आपके किसी भी एरिया में फंसा कि लंग्स के अंदर है या फिर प्राइमरी ब्रोंकाई के अंदर, ट्रैकिया है, लैरिंग्स, फेरिंग्स या फिर नज़ल कैविटी के आसपास किसी भी एरिया अपर या फिर लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर रहा म्यूकस को बाहर निकलने का काम करेगी। तो एक्सपेक्टोरेंट किस तरह से काम करते हैं, तो इंक्रीज द एयरवे वाटर और the volume of airway secretions. तो एयरवे वाटर या फिर एयरवे सिक्रेशंस को एनहांस करते हैं। मतलब कि जो म्यूकस स्टार्टिंग में कैसा होता है कि म्यूकस जो होता है उसकी विस्कोसिटी की हम बात करें तो उसकी विस्कोसिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर ये हम उसकी विस्कोसिटी रिड्यूस करवाए तो क्या होगा, वो थोड़ा पतला हो जाएगा और जिसके कारण विस्कोसिटी कब रिड्यूस होती है कि जब उसके अंदर वाटर समझो कि मिक्स होता है, तो वाटर मिक्स होने के बाद उसकी विस्कोसिटी रिड्यूस होगी और ये म्यूकस जो है वो और जो थोड़ा पतला हो जाएगा और ये पतला हुआ म्यूकस इजीली आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में से बाहर निकल जाएगा। जबकि उससे रिवर्स जब उसकी विस्कोसिटी बढ़ती है तो ये लंग्स के अलग अलग एरियाज़ के अंदर जमा होता जाता है, आपके ट्रैकिया के अंदर, ब्रोंकाई के अंदर, विंड पाइप के अंदर जमा हो जाता है, जिसके कारण पेशेंट क्या करता है, उसको ब्रीथिंग करने में डिफ़िकल्टी होती है, फिर चेस्ट के अंदर काफ़ी टाइटनेस जैसा फील होता है और काफ़ी डिस्कम्फर्ट फील करता है ये कंडीशन के अंदर। तो जब ये एक्सपेक्टोरेंट हम देते हैं तो म्यूकस जो है वो धीरे धीरे पतला होता जाता है और आपकी बॉडी में से बाहर निकलता है। और बाहर निकलने का जो मेन फॉर्म होता है वो है स्पुटम के फॉर्म में, कि जब आपको खांसी आती है तो उसके अंदर जो फ्लेम होता है, स्पुटम होता ही है, उसके साथ साथ ये एक्सेसिव म्यूकस आपकी बॉडी में से बाहर निकल जाएगा। तो MUCOLYTICS कि जिसका नाम पूरा समझिए आप कि it means the thin, Thin the mucus, that means reduce the viscosity of the mucus. Mucus की विस्कोसिटी को डाउन करेगा। कि अभी मैंने जो आपको कॉन्सेप्ट समझा कि विस्कोसिटी जब एनहांस हो जाती है म्यूकस की, तो ये अलग अलग एरियाज में जमा हो जाता है और जिसके कारण कंडीशन ये होती है कि चेस्ट के अंदर टाइटनेस फील होता है फील होता है पर्सन को। उसके बाद डिफ़िकल्टी होती है ब्रीथिंग के अंदर, तो वो सब सिम्टम्स आगे जाके डेवलप होते हैं। फिर म्यूकोकाइनेटिक्स क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे transportability of the mucus by cough. कि जब आपको कफ कफिंग आप करते हैं, कि जब आपको खांसी आती है तो उस वक्त ये कफ का जो ट्रांसपोर्टेशन, कि ये कफ आपकी खांसी के थ्रू आपकी बॉडी में से बाहर निकलेगा। तो म्यूकोकाइनेटिक म्यूकोकाइनेटिक प्रॉपर्टी के कारण इसकी जो ट्रांसपोर्टेबिलिटी है वो इंक्रीज होगी और वो आपके कफ के थ्रू, कफिंग के थ्रू आपकी बॉडी में से बाहर निकलेगा। और चौथी प्रॉपर्टी है कि म्यूकोरेगुलेटर्स, तो वो क्या करेंगे, suppress the underlying mechanism of mucus hyper secretion. कि म्यूकस का जो हाइपर सिक्रेशन होता है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शंस के अंदर, तो वो क्या करेगा, उसको सप्रेस करेगा, रिड्यूस करेगा, इनहिबिट करने का काम करेगा। तो एक साइड क्या हुआ, ये मेडिकेशन म्यूकस के सिक्रेशन को रिड्यूस करेंगे और दूसरी तरफ उसका आपकी बॉडी में से बाहर निकलने का काम करेंगे। तो एक साइड निकाल होता है उसका, आपकी बॉडी में से बाहर निकल जा रहा है वो म्यूकस, और दूसरी साइड उसका सिक्रेशन भी कम हो रहा है। तो धीरे धीरे ये मेडिकेशंस लेने से पर्सन जो है वो ठीक हो जाता है, जिसको हम कहते हैं कि effect of a expectorant medication. तो ये मेडिकेशंस के अंदर सबसे पहले हम टॉप पे देखें तो वो है BRONCHIAL SECRETION ENHANCER, और उसमें सोडियम और पोटेशियम साइट्रेट, कि ये वाला आप देखें कि जाइलर वाला जो प्रोडक्ट देखें तो उसका कंपोजिशन यहाँ पे रीड करें तो उसमें लिखा है कि पोटेशियम साइट्रेट मोनोहाइड्रेट, फिर साइट्रिक एसिड है and monohydrate, citric acid monohydrate का ये सिरप है। तो सोडियम और पोटेशियम के साइट्रेट उसके अंदर है, फिर पोटेशियम आयोडाइड, गुएफेंसिन कि जिसको ग्लिसराइल ग्लाइकोलेट हम कहते हैं, तो गुएफेंसाइन का कफ एक्सपेक्टोरेंट आप देख सकते हैं, जीटस करके ये जो एक्सपेक्टोरेंट है कि वहाँ पे उसकी एक्शन लिखिए कि ब्रोंकोडायलेटर एंड म्यूकोलाइटिक। तो उसके अंदर टर्ब्यूटालिन तो हमें पता है कि जो ब्रोंकोडायलेटर के तौर पे काम करता है, बट एम्ब्रोक्सोल एंड गुएफेंसिन दोनों म्यूकोलाइटिक के तौर पे काम करेंगे ये सिरप के अंदर की जो कफ सिरप के तौर पे यूज़ होती है।
तो इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स है मेनली कि जो BRONCHIAL SECRETION ENHANCER का काम करते हैं और एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे वो अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देंगे। फिर बाल्सम ऑफ टोलू है, वसाका की जो हर्बल मेडिसिन हम कहते हैं कि जिसको आधा तोड़ा वसीका हम कहते हैं, एंड एमोनियम क्लोराइड। तो ये सब BRONCHIAL SECRETION ENHANCER के तौर पे काम करती है। फिर बात आती है दूसरे की जो MUCOLYTICS। तो MUCOLYTICS के अंदर ब्रोमहेक्सिन, तो ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड के 8 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में टैबलेट भी अवेलेबल है और वो mucolytic as well as mucokinetics के तौर पे काम करते हैं कि जो आपके बॉडी के अंदर रहा जो कफ है उसकी विस्कोसिटी रिड्यूस करती है और विस्कोसिटी रिड्यूस करेगी और साथ में वो काम करेगा कि उसके ट्रांसपोर्टेबिलिटी इंक्रीज करवाए कि जिसके कारण कफिंग के थ्रू ये आपकी बॉडी में से बाहर निकल जाए। फिर एम्ब्रोक्सोल भी सेम मैकेनिज्म पे काम करेगा, कार्बोसिस्टीन एंड एसिटाइल सिस्टीन। तो कार्बोसिस्टीन के जिंक के साथ कॉम्बिनेशन में ये टैबलेट्स भी अवेलेबल होते हैं। साथों साथ एम्ब्रोक्सोल कि जिसका सिरप फॉर्म जो है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल है। सेम लाइक that ambroxol के साथ कॉम्बिनेशन में आप देख सकते हैं कि लीवोसाल्ब्यूटामॉल है कि जो ब्रोंकोडायलेटर है और गुएफेंसिन कि जो BRONCHIAL SECRETION ENHANCER के तौर पे काम करेगा। तो ये पूरा combination cough and chest decongestant के अंदर के जब आपके चेस्ट के अंदर कफ जमा हो जाता है, म्यूकस की विस्कोसिटी एनहांस हो जाती है, तो उस वक्त उसकी विस्कोसिटी को कम करके उसको पतला करके आपकी बॉडी में से बाहर निकलवाने का काम करेंगे ये मेडिकेशन। तो EXPECTORANTS का हम BASIC USE समझे तो this medications is use to treat the cough. Cough की कंडीशन को कि जब आपको खांसी होती है तो उस वक्त समझे कि खांसी और उसमें भी जब वेट कफ होता है कि खांसी के अंदर आपको स्पूटम आता है, फ्लैम आता है, तो उस वक्त ये मेडिकेशन सबसे इफ़ेक्टिव साबित होते हैं। दूसरी कंडीशन की जो कफ को रिलीव करवाने के लिए, कफ रिलीव के तौर पे ये काम करती है। This combination medication is use to relieve the cough cause by the common cold, bronchitis and other breathing illness, जैसे कि सीओपीडी है, ड्राई कफ, वेट कफ। तो इन शॉर्ट हम देखें तो आपकी बॉडी के अंदर जो ये म्यूकस फॉर्म होता है और ये म्यूकस को आपकी बॉडी में से रिलीव करवाने का काम, कि म्यूकस को किसी भी तरह से आपकी बॉडी में से बाहर निकलना है और उसके लिए एक ही ट्रिक है कि उसको विस्कोसिटी हम रिड्यूस करवाएँ और उसकी काइनेटिक्स हम एनहांस करें जिससे वो आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में से बाहर निकल जाए। तो अस्थमा के अंदर भी ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि कफ होता है, फिर दूसरे सिम्टम्स रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस के तो वगैरह को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ किए जाते हैं। उसके मैकेनिज्म और वर्किंग हम देखें तो expectorant that help the loosen the mucus so you can cough it up. कि जब आपके थ्रॉट के अंदर या फिर आपके चेस्ट के पोर्शन के अंदर जब ये कफ जमा हो जाता है तो उसके कारण जो टाइटनेस फील होती है कफ के अंदर, तो उसको रिलीव करवाना ज़रूरी है। तो ये तभी रिलीफ होगा कि जब आपका कफ जो है वो आपकी बॉडी में से बाहर निकल जाएगा, मतलब कि you will, if you will lose your mucus from your body then you will get the relief from this symptoms. तो उसके लिए ज़रूरी है कि एक्सपेक्टोरेंट को यूज़ करना। तो एक्सपेक्टोरेंट किस तरह से काम करेंगे, तो it does this by increasing the water content of the mucus. जो म्यूकस था, तो म्यूकस के अंदर प्रॉब्लम क्या था, उसकी विस्कोसिटी जो है वो ज़्यादा थी, कि जो मैंने आपको पहले भी समझाया। अब उसकी विस्कोसिटी रिड्यूस करनी है तो ज़रूरी है उसके अंदर वाटर कंटेंट को एनहांस करना, कि जिससे उसकी विस्कोसिटी क्या होगी, अब डाउन होगी। विस्कोसिटी कम होगी तो ये होगा thinning, thinning it out and making your cough more productive. अब आपका जो विस्कोसिटी ज़्यादा होने के कारण काफ़ी डिफ़िकल्टी होती थी वो कफ को आपकी बॉडी में से बाहर निकलने की, बट अब विस्कोसिटी कम होने के बाद वो काफ़ी पतला हो जाता है, जिसके कारण इजीली जो है वो आपकी बॉडी में से बाहर निकल जाता है विथ कफिंग, और ये अब काफ़ी प्रोडक्टिव कफ हो जाता है। And expectorant increase the bronchial secretion and mucolytics help to loosen the thick bronchial secretion, कि जो काफ़ी थिक हो जाता था उसको थिन करने में हेल्प करेंगे ये मेडिकेशन। कॉन्ट्राइंडिकेशंस हम देखें कि जिसको थायराइड रिलेटेड प्रॉब्लम है, कि जिसकी थायराइड ग्लैंड ओवर एक्टिव है और हाइपरथायरॉयडिज्म्स वगैरह की जो प्रॉब्लम है, तो उस वक्त ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। फिर जिसको डायबिटीज़ वगैरह है, क्लोज एंगल ग्लूकोमा का प्रॉब्लम है, हाई ब्लड प्रेशर है, significant uncontrol high blood pressure है, severe disease of the arteries of the heart and enlarge prostate, तो इनमें से कोई भी कंडीशन है तो एक्सपेक्टोरेंट को यूज़ ना करें। Do not use the expectorant in this medical conditions. फिर बात आती है तो ये सब आपने समझे कि जो कॉन्ट्रा इंडिकेशंस कैसे कंडीशन में हमें EXPECTORANTS वगैरह को यूज़ नहीं करने हैं। तो सामने जानना ज़रूरी है कि उनके SIDE EFFECTS वगैरह क्या होते हैं। तो जो EXPECTORANTS हम यूज़ करते हैं तो उनके साइड इफ़ेक्ट के तौर पे सबसे पहले तो पेशेंट जो है वो कन्फ्यूज़न वगैरह फील करता है, स्किन के ऊपर सोर्स वगैरह डेवलप होते हैं। उसके बाद एक्सेसिव सलाइवेशन, मतलब कि सलाइवा का जो सीक्रेशन है वो इंक्रीज होता है कि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि excessive salivation, excessive saliva produce होती है। फटीग मतलब कि थकान जैसा होता है, तो कन्फ्यूज़न, और ये साइड जो आप देख सकते हैं कि कन्फ्यूज़न के साथ साथ आपको थकान भी फील होती है। तो ये दोनों सिम्टम्स एक दूसरे के साथ एसोसिएट रहते हैं कि कई बार कन्फ्यूज़न भी रहता है और साथ ही साथ थकान रहती है आपको, कि जिसको हम कहते हैं फटीग। फिर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल के रिलेटेड साइड इफ़ेक्ट जैसे कि acid reflux, diarrhoea, nausea, vomiting, stomach pain, वो कई बार पेशेंट फील करते हैं आफ्टर टेकिंग द EXPECTORANT. फिर कई बार इरेगुलर हार्ट बीट होते हैं, इसी के कारण जिनको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं, ब्लड प्रेशर रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं, उनको ये मेडिकेशंस नहीं दी जाती है या फिर प्रॉपर मेडिकल सुपरविज़न के अंदर ही उनको ये दिए जाते हैं। फिर नंबनेस होता है, टिंगलिंग होता है, पेन और वीकनेस इन द हैंड्स और फीट, और सीवियर हेडेक कई बार हो जाता है ये मेडिकेशंस के साइड इफ़ेक्ट के तौर पे। तो ये था हमारा special video lecture about the expectorant drugs. तो PHARMAROCKS के जो लेक्चर नोट्स होते हैं कि जो पीपीटीज एंड पीडीएफ वगैरह होते हैं, rapid revision notes affordable price में आपको PHARMAROCKS की ऐप ऊपर मिल जाएगी। तो अभी डाउनलोड करिए app PHARMAROCKS. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर आप देख सकते हैं। ज्वाइन करिए ऐप PHARMAROCKS, एक्सेस करिए study material, test series and the video lecture on app PHARMAROCKS. So good luck and all the best.